14 करोड़ रुपए कैश, 1 करोड़ रुपए की ज्वेलरी, इतना ही नहीं बल्कि 7 लग्जरी कार, ये सब बरामद की गई है किसी बड़े व्यापारी के यहाँ से नहीं बल्कि एक BSF जवान के यहाँ से। जी हां, आज तक आपने बड़े व्यापारी, बड़े नेता लोगों के पास से करोड़ों कैश बरामदगी की खबरें सुनी होंगी। हाल ही में उत्तर प्रदेश में भी एक के बाद एक बड़े छापेमारी किए जा रहे थे, जहां करोड़ों कैश बरामदगी की गई। लेकिन आज हम आपको एक BSF अफसर के यहाँ करोड़ों कैश बरामदगी की पूरी जानकारी देने जा रहे हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Junction और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ। बात जब भी हम देश के जवानों की करते हैं तो सबके मन में एक अलग ही सम्मान देखने को मिलता है। लोग देश के जवानों को भगवान के नजर से देखते हैं, क्योंकि वो अपनी जान की फिक्र किए बिना ही देश के खातिर अपनी जिंदगी दांव पे लगा देते हैं। लेकिन क्या हो जब एक देश का जवान ठग निकले। जी हां, ऐसा ही एक मामला गुरुग्राम से सामने आया है, जहां गुरुग्राम पुलिस ने BSF के डिप्टी कमांडेंट प्रवीण यादव के घर से 14 करोड़ रुपए कैश, 1 करोड़ रुपए की ज्वेलरी, इतना ही नहीं बल्कि 7 लग्जरी कार बरामद की है, जिनमें बीएमडब्ल्यू, जीप और मर्सिडीज जैसी विदेशी कंपनियां की कारें भी शामिल हैं। बता दें, ये बरामदगी गुरुग्राम पुलिस ने प्रवीण यादव की पत्नी ममता यादव, बहन रितु और अन्य साथियों को गिरफ्तार करने के साथ किया है। जी हां, BSF का डिप्टी कमांडेंट प्रवीण फिलहाल डिप्यूटेशन पर गुरुग्राम के मानेसर में नेशनल सिक्योरिटी गार्ड में पोस्टेड है। प्रवीण खुद को IPS अफसर बताकर लोगों को ठगने का कार्य करता था और ये ठगी का कार्य कितने दिनों से चलता आ रहा होगा, इसका अंदाजा आप इससे लगा सकते हैं कि जब प्रवीण के यहाँ छापेमारी की गई तो उस दौरान 125 करोड़ की ठगी करने का मामला सामने आया। ये रकम एनएसजी कैंपस में कंस्ट्रक्शन का कॉन्ट्रैक्ट दिलाने के नाम पर ली गई थी। गुरुग्राम पुलिस के एसीपी क्राइम प्रीतपाल सिंह का कहना है कि प्रवीण को स्टॉक मार्केट में करीब 60 लाख रुपए का लॉस हुआ था और उसने इस रकम का घाटा पूरा करने के लिए लोगों का ठगने का योजना बनाया। गुरुग्राम पुलिस के एसीपी क्राइम प्रीतपाल सिंह का कहना है कि प्रवीण को स्टॉक मार्केट में 60 लाख का लॉस हुआ था और उसने इस रकम का घाटा पूरा करने के लिए लोगों को ठगने का योजना बनाया था। जी हां, बता दें कि पहले प्रवीण को ठगी का वो खुद शिकार हुआ, उसके बाद इस पूरे रकम जो भी वो ठगी का शिकार हुआ था उसको घाटा को पूरा करने के लिए उसने एक योजना बनाई जिसके तहत वो IPS बन के लोगों को ठगने का कार्यक्रम शुरू किया। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक प्रवीण यादव को हाल ही में त्रिपुरा की राजधानी अगरतला ट्रांसफर कर दिया गया था, लेकिन लोगों को ठगने से बड़ी रकम मिलने के कारण उसने ट्रांसफर पर जाने से साफ इनकार कर दिया।
उसके बाद उसने अभी कुछ दिन पहले सीधे अपनी नौकरी से इस्तीफा भी दे दिया। तो एक तरफ प्रवीण खुद ही ठगी का शिकार होता है, वहीं दूसरी ओर लोगों को भी ठगने का कार्य करता है। और उसके बाद जब प्रवीण की पोस्टिंग कर दी जाती है तो वो अपनी नौकरी से इस्तीफा दे बैठता है और ये प्रवीण BSF का अफसर बताया जा रहा है। इससे पहले खबरें उत्तर प्रदेश से सामने आई थी, जहां पीयूष जैन जो कि इत्र कारोबारी हैं, उनके यहां छापेमारी की गई और करोड़ों कैश भी बरामद किए गए। बता दें कि उस करोड़ों कैश को गिनने के लिए मशीनें बुलानी पड़ी थी और तभी वो कैश को गिना गया था और आगे की कार्रवाई की गई थी। उसके बाद पुष्पराज जैन की बारी थी। उसके बाद पुष्पराज जैन के यहाँ छापेमारी की गई और आगे की कार्रवाई की गई और बताया जा रहा है कि जो पुष्पराज जैन हैं वो समाजवादी इत्र लॉन्च करने वाले कारोबारी हैं, यानी कि इत्र कारोबारी है। और यही वजह है कि पहले जब पीयूष जैन के यहाँ छापेमारी की गई थी और वहां से करोड़ों कैश बरामद हुए थे, तो पहले तो समाजवादी पार्टी को निशाना बनाया गया। फिलहाल ही में उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और यही वजह है कि लगातार एक के बाद एक बड़े पार्टी, बात हम बीजेपी की करें या फिर समाजवादी पार्टी की, दोनों एक दूसरे पर हमला बोलने में कहीं भी पीछे नहीं हटती है। और यही वजह है कि जब पीयूष जैन के यहाँ छापेमारी की जा रही थी, करोड़ों कैश बरामद किया जा रहा था, तो नाम उन सब में समाजवादी पार्टी यानी कि अखिलेश यादव का सामने आ रहा था और ये कहा जा रहा था जो पीयूष जैन है वो समाजवादी पार्टी यानी कि अखिलेश यादव का करीबी है। लेकिन जब पीयूष जैन के बाद पुष्पराज जैन की बारी आई तो पुष्पराज जैन को भी समाजवादी पार्टी के मुखिया यानी कि अखिलेश यादव से जोड़ा गया और अखिलेश यादव ने भी पीयूष जैन को लेकर बीजेपी पर भी हमला बोला था और कहा था जो पीयूष जैन हैं वो समाजवादी पार्टी के नहीं बल्कि बीजेपी के करीबी हैं। और उसके बाद कई बड़े कार्रवाई भी किए गए और पीयूष जैन तो उसके बाद पुष्पराज जैन और कई बड़े कारोबारी के यहाँ छापेमारी लगातार अभी भी जारी है। और इसके बाद अब BSF अफसर के यहाँ जो छापेमारी हुई है उसको लेकर भी सवाल उठने लगे हैं। जी हाँ, बाकी आप सोच सकते हैं कि किस कदर आ, सरकारी विभागों में बैठे सरकारी कर्मचारी भ्रष्टाचार में डूब चुके हैं, चाहे वो केंद्र सरकार में कर्मचारी हो या फिर राज्य सरकार के। और अब तो BSF के अफसर भी भ्रष्टाचार के नदी में डुबकी लगाने को तैयार हो चुके हैं। अब देखना ये होगा कि क्या कुछ आगे पुलिस के द्वारा कार्रवाई की जाती है और क्या कुछ सख्त कदम उठाए जाते हैं। और ऐसे में ये भी सवाल उठता है कि क्या लोग अब BSF के अफसर पे भी भरोसा नहीं कर सकते? तो वहीं दूसरी ओर लोगों को भी जागरूक होने की जरूरत है और अपने चारों ओर हो रही सभी तरह की क्रियाकलाप पे नजर रखने की आवश्यकता है। इस पूरे मामले पर आपका क्या कहना है, आप क्या सोचते हैं, हमें जरूर बताएं और हमेशा सतर्क रहें। फिलहाल के लिए इतना ही। कैमरे के पीछे हमारे साथ है ओम प्रकाश और मैं आपके साथ वंदना। आगे जो भी नई अपडेट्स आती है हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। फिलहाल के लिए धन्यवाद।